माता शवरी से रास्ता पूछ कर श्री राम और लक्षमन निकलते हैं और किशकिंदा परवत पहुँच जाते हैं इस द्रिश को देखकर शुग्रीव सोचते हैं कि ये दोनों बालक कहीं मेरा वद तो करने नहीं आ रहा है शुग्रीव अपने मंत्रियों से विचार विमर्ष करते हैं और फिर हनुमान जी को भेजते हैं हनुमान जी एक ब्रहामन का वेश धारन कर वहां पहुँचते हैं और जानकारी प्राप्त करते हैं फिर हनुमान जी उनसे कहते हैं आप तो भगवान हैं एक भग्त को आप नहीं पहचान पाएं तब श्रीराम कहते हैं तुम तो स्लोक पढ़कर इस तरह की बातें की भग्त को तो एक भग्त की तरह ही होना चाहिए और फिर श्रीराम और शुग्रीब में दोस्ती होता है जैसा की उनके मंत्री कहते हैं या एक राजनितिक दोस्ती है तब स्रीराम कहते हैं कि यह तो एक तुक्छ वक्ती ही इस तरह की बात सोच सकता है अगर मैं सोचता हूँ कि आप मेरी शहायता करें या मैं आपकी शहायता करूँ तो यह श्वार्थ है दोस्ती तो प्रेम और त्याग के साथ ही होती है इस तरह से श्रीराम का आदर्श देखने को मिला जैसा की जब माता शीता रावन के द्वारा हरन हुई थी तो उन्होंने कुछ आभूशन नीचे गिरा दी वह आभूशन हनुमान जी के पास पाया गया हनुमान जी आभूशन दिखाते हुए श्रीराम और लक्षमन जी से कहते हैं कि यही आभूशन हमने पाया है श्रीराम रोते हुए कहते हैं हाँ यह आभूशन तो शीता का है और रोते हुए लक्षमन से पूछते हैं लक्षमन बताओ क्या यही आभूशन है तो लक्षमन कहते हैं कि मैंने तो उन्हें चरन असपर्स के द्वारा शिर्फ पायल को ही जानता हूँ हमने तो उनका मुख नहीं देखा लेकिन यह पायल दर्शाता है कि उन्ही का यह आभूशन है और इस तरह से पता चलता है कि माताशीता दक्षिन दिशा में गई हैं और दोनों के बीच दोस्ती होती है श्रीराम और शुग्रीब के बीच में इस शीरियल से पता चलता है कि हमें अगर भगबान को प्राप्त करना है तो शर्धा पुर्वक ही हमें भगबान की प्राप्ती हो शक्ती है दूसरी बात यह है कि दोस्ती में हमें प्रेम और त्याग अपनाना होगा श्वार्थ पर दोस्ती नहीं हो शक्ती है तीश्री बात यह है कि यह हमें शिखाती है कि किस तरह से एक देवर और भावी का जो मर्यादित शंबंध होता है यह हमें शनातन धर्म शिखलाती है जो हमें रामाईन से ज्ञान प्राप्त होती है इस तरह से कहा जाशकता है कि रामाईन एक ऐसा पवित्र ग्रंत है अगर ध्यान पुर्वक हम देखते हैं तो हमें बहुत बातों की जानकारी प्राप्त होती है जै श्री राम झाल झाल